आप सभी का KANAKCLASSES पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग DAV public school में पढ़ाई जाने वाली computer की बुक जो क्लास फोर में पढ़ाया जाता है उसके chapter 1 जिसका नाम computer a machine है, उस चैप्टर के क्या-क्या पॉसिबल क्वेश्चन बन सकते हैं उसको आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन देखिए, who is known as father of computer? Computer का पिता किसे कहा जाता है? तो नाम है चार्ल्स बेबेज। ये नाम सबको याद होना चाहिए, कमेंट करके भी आप बताएंगे। एक बार आप कमेंट कर देंगे तो इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और याद भी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, what are instructions? Instructions क्या होते हैं? तो देखिए, the commands given to the computer are called instructions. भाई computer कोई क्यों लेगा या computer कोई क्यों यूज करेगा? कुछ काम करने के लिए। तो computer से जो कुछ काम हमको कराना है तो हमें कुछ उसे कमांड देना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि भाई ये काम करके दो। तो उसी को कहते हैं, उस कमांड को ही कहते हैं इंस्ट्रक्शन। ठीक है, उस कमांड को क्या कहते हैं? इंस्ट्रक्शन। हाँ, यहाँ एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपको KANAKCLASSES पर क्लास फोर्थ के science, मैथ, एनएस और भी सब्जेक्ट से रिलेटेड बहुत से वीडियो मिल जाएंगे। आप KANAKCLASSES टाइप कर सकते हैं यूट्यूब में, ओपन करके आप प्लेलिस्ट में देखिए, क्लास फोर में आपको science, मैथ और एनएस के जितने भी वीडियो, क्वेश्चन आंसर, चैप्टर, सारा चीज़ आपका वीडियो इस पर मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What is data? Data क्या होता है? The value on which commands are to be performed. Data can be numbers और वर्ड्स या लेटर्स। ठीक है, तो जो वैल्यू जिस पर जो कमांड दिए जा रहे हैं वो परफॉर्म हो रहे हैं भाई, उसी को हम क्या कहेंगे? डेटा। और data can be numbers और वर्ड्स। डेटा कुछ भी नंबर या वर्ड्स हो सकते हैं। Next question, what is input? Input क्या होता है? The data and instructions given to the computer is called input. भाई computer को आप किसी न किसी डिवाइस से ना या कोई मैसेज देंगे तभी तो computer को पता चलेगा कि आप क्या जानना चाहते हैं। तो जो डाटा और इंस्ट्रक्शन आप दे रहे हैं computer को, that is known as input. What was the name of the first electronic computer? सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक computer जो बना था उसका नाम क्या था? एनियक। देखिए, E N I A C, एनियक, ठीक है। This is the name of the first electronic computer. और आपको पता है अब तो computer छोटे छोटे टेबल पे आ जाते हैं। पहले का जो सबसे पहला computer बना तो वो एक रूम इतना बड़ा computer था, बहुत बड़ा computer, उसी का नाम एनियक है। पहले जो भी computer ऐसे बने, तो ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक computer था, इसे याद रखिएगा। What is the use of keyboard? अब कीबोर्ड क्या होता है? तो भाई कीबोर्ड एक डिवाइस है, मतलब इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। देखिए, the keyboard is an input device that allow you to enter alphabets, numbers and symbols into your computer. भाई computer के अंदर अगर हमको कोई मैसेज भेजना है, कुछ लिखना पढ़ना है, तो हमको किसी डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी ना, तो उसी डिवाइस को कहते हैं कीबोर्ड, ठीक है। ये एक इनपुट डिवाइस है, इस पर जो कुछ हम टाइप करते हैं वो सब computer में चला जाता है। Next, what are input devices? अब इनपुट डिवाइसेज क्या होते हैं? Input devices are the parts of computer which help to tell the computer what to do. जो इनपुट डिवाइस है, जैसे कीबोर्ड, कीबोर्ड से आप सिंबल, अल्फ़ाबेट, नंबर टाइप करते हैं, तब ना computer को पता चलता है कि भैया हमको करना क्या है। तो जो इस तरह के डिवाइसेज होते हैं जिससे हम computer को क्या करते हैं, इंस्ट्रक्ट करते हैं, बताते हैं कि भाई आपको क्या करना है, उस तरह के सभी डिवाइस को हम क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस कहते हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस, ये सब। और what are output devices? Output devices क्या होते हैं? तो देखिए, an output devices are use to, यहाँ आर होना चाहिए, use to display or print to show the result of the programming done by CPU. आपने जो इनपुट computer को दिया, बताया, कैलकुलेशन के लिए बोला, वो सारा काम करने के बाद computer उसे कहीं दिखाएगा ना रिजल्ट, तो जिस चीज़ पर रिजल्ट दिखाता है उसी को हम लोग कहते हैं आउटपुट डिवाइस। जैसे मॉनिटर, प्रिंटर, ये सब क्या होते हैं, आउटपुट डिवाइस होते हैं। इसी पर ना हमको दिखाई देता है कोई रिजल्ट, कोई चीज़ जो हम काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज माउस? माउस क्या है? तो mouse is use to give the instruction to the computer. जैसे कीबोर्ड यूज होता है ना computer को इंस्ट्रक्शन देने के लिए, आदेश देने के लिए, बताने के लिए, उसी तरह माउस भी एक इनपुट डिवाइस है जो कि computer को इंस्ट्रक्शन देता है। It is a pointing device, इसको पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं। माउस को हम क्या कहते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस।
नेक्स्ट है what is CPU. CPU क्या होता है भाई? देखो इसे कैपिटल फॉर्म में बेटा लिखिएगा आप लोग, ऐसा नहीं कि स्मॉल लेटर में सीपीयू लिख दे, नो। सी का फुल फॉर्म सीपीयू का होता है। देखो सी से सेंट्रल, पी से प्रोसेसिंग, यू से यूनिट। ये फुल फॉर्म आता है लिखने के लिए पेपर में। सीपीयू का फुल फॉर्म लिखिए तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तुरंत कमेंट बॉक्स में टाइप करके लिखिए, भेजिए comment. It is known as the brain of the computer. हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि इसे computer का ब्रेन कहते हैं सीपीयू को। It tells to other parts of the computer what to do. जो सीपीयू है वो computer के दूसरे पार्ट्स को बताता है कि उसे क्या करना है, ठीक है। Next question, what is primary memory. Primary memory क्या होती है? मेमोरी दो तरह की होती है ना, तो प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी होती है। तो प्राइमरी मेमोरी क्या होती है? Primary memory is the computer memory. जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो तो सीधे सीधे computer की मेमोरी होती है। That is accessed directly by the CPU. यानी उस मेमोरी में जो कुछ भी होता है वो सारा चीज़ का यूज कौन करता है? सीपीयू करता है सीधे। और प्राइमरी मेमोरी कौन कौन से होते हैं? रैम एंड रोम। ये भी कैपिटल में रहेगा। R A M random access memory और R O M read only memory. इनका फुल फॉर्म होता है, पेपर में आ जाता है। तुरंत कमेंट करके बताइए आप लोग, इसी बहाने आपको याद हो जाएगा। Next question, what is secondary memory. Secondary memory क्या होती है भाई? जैसे प्राइमरी मेमोरी क्या थी, वो पूरी तरह से यूज किसके द्वारा की जाती है? Computer यानी सीपीयू द्वारा। लेकिन secondary memory is use to store large amount of data for a long period. जैसे आप लोग देखे होंगे आपके मोबाइल में जब हैंग करने लगता है, वीडियो ज़्यादा हो जाता है, तो पापा उसमें का वीडियो किसी स्टोरेज डिवाइस में रखते हैं, पेन ड्राइव में चाहे चिप में रख देते हैं, तो वो सब सेकेंडरी मेमोरी है। उसमें जो डाटा हम रख देंगे, वीडियो फोटो सब, वो बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रहता है। तो secondary memory is use to store large amount of data for a long period. जैसे hard disk, CD, DVD, pen drive, ये सब सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है। और अगर आपको और वीडियोस देखने हैं अलग-अलग सब्जेक्ट के kanakclasses पर, तो ये देखिए इस तरह से आप टाइप कर सकते हैं यूट्यूब पर या गूगल में, तो वहाँ पर आपको kanakclasses मिल जाएगा। kanakclasses में जाकर प्लेलिस्ट आप ओपन करके इस इस तरह से यूट्यूब ओपन करके आप यहाँ KANAKCLASSES टाइप करेंगे तो ये कई चैनल ओपन हो जाएंगे। आप जानते हैं इस तरीके से कैसे किया जाता है। उसके बाद यहाँ KANAKCLASSES का जो ये वाला देख रहे हैं logo, that is the logo of this channel, आप इसे ओपन कर लीजिए। अब यहाँ आने के बाद अब देखिए यहाँ पर प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपको देखिए यहाँ अलग-अलग क्लास के कई वीडियोज मिल जाएंगे। यहाँ पर आप जाकर अपने काम का वीडियो देख सकते हैं। EXERCISE के भी वीडियो मिल जाएंगे सब। Thank you for watching the video.